पराठे तो आप अक्सर कई तरह के बनाते ही रहते होंगे। आज चलिए बनाते हैं सत्तू का लिट्टी। सत्तू का लिट्टी सेहतमंद होता है और ये अपने लाजवाब स्वाद के लिए पूरी दुनिया में फ़ेमस है। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी भी होता है। इस वीडियो में मैं ऑथेंटिक बिहारी स्टाइल सत्तू की लिट्टी बनाना बताऊंगी और इसके साथ मैं खाए जाने वाले बैंगन का भरता। तो इस वीडियो को इसके बिल्कुल भी मत करिएगा, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आज हम बहुत ही आसानी से घर के गैस चूल्हे पर ही आग वाली लिट्टी का स्वाद बनाकर तैयार करेंगे। जैसे आग पर बनाते हैं उसी तरह से ये बनकर तैयार होगी। तो सबसे पहले हम भरता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो बैंगन लिए हैं, जिसमें बीच में थोड़ा थोड़ा चीरा लगाकर हमने चेक कर लिया है कि इसमें कोई कीड़े वगैरह तो नहीं है। इस तरह से कट लगाने से ये फटता भी नहीं है और अच्छे से पक भी जाता है और चेक भी हो जाता है कि बैंगन में कोई कीड़े तो नहीं है। मैंने यहाँ पर दो बैंगन, तीन टमाटर, चार हरी मिर्च और मैंने एक लहसुन का पूरा पॉड लिया है और इसे आग पर लो टू मीडियम फ्लेम पर चारों तरफ़ से पकने तक हम इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर मिर्च और एक छोटा सा जो टमाटर है, मैंने तीन छोटे छोटे टमाटर लिए हैं, वो पक गया है तो उसे मैंने निकाल लिया है। और इधर हम आटा लगा लेंगे। तो आटे में नमक और थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा सा मैंने ऑयल का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले हम मिक्स कर लेंगे नमक, अजवाइन और ऑयल को। अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। ये करीबन मैंने आटा जो लिया है ना, तीन कप के करीब मैंने आटा लिया है, तीन से चार कप के करीब होगा। और थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसका एक हार्ड सा डो तैयार कर लेंगे। इसका जो डो लगेगा ना, वो थोड़ा सा हार्ड लगेगा, रोटी जैसा नहीं लगेगा। और हमने दूध से इसे आटे को तैयार किया है। तो हमारी जो लिट्टी बनेगी ना, वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। एक तरफ़ जो हमने गैस पर बैंगन और टमाटर को पकने रखा था, तो जैसे जैसे पकता जाएगा मैं साइड से निकालती जाऊंगी। और यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, चार हरी मिर्च मैंने लिया है और साथ में कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं। मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ली हैं, जिसे मैंने चॉपर में डाल लिया है। साथ में मैंने प्याज लिया है, तो प्याज को भी मैं मोटा ही स्लाइसेस में कट करके डाल दे रही हूँ। इसे हमें एकदम फाइन सा चॉप करना है। तो मैंने चॉपर में डाल लिया है और इसे हम बारीक चॉप कर लेते हैं। इसका इस्तेमाल हम सत्तू बनाने में जो फीलिंग बनाएँगे उसमें हम इस्तेमाल करेंगे। तो ये मैंने चॉप कर लिया है और साथ में इधर जो हमारा बैंगन भी था वो भी दोनों बैंगन पक गया है। तो बस हम इसे निकाल लेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने देते हैं, तब तक हम इसकी फीलिंग बना लेते हैं। तो फीलिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है सत्तू। यहाँ पर मैं ती, तीन से चार बड़े चम्मच सत्तू डालूँगी। नमक हम स्वाद के अनुसार डालेंगे। मैंने एक चम्मच नमक डाला है और जितना हमने प्याज, मिर्च और लहसुन को हमने चॉप किया था वो हम डाल लेंगे। आप चाहे तो अदरक भी घिस के डाल सकते हैं। और कलौंजी, थोड़ा सा मैंने कलौंजी डाला है, थोड़ा सा मैंने अजवाइन डाला है। करीबन मैंने एक एक छोटा चम्मच के करीब मैंने इसमें अजवाइन और कलौंजी डाला है और दो बड़े चम्मच के करीब मैं यहाँ पर सरसों का तेल डाल रही हूँ। और साथ में इसमें खटास के लिए मैंने यहाँ पर लिया है अचार का मसाला। तो ये करीबन मैंने तीन से चार अचार लिए हैं आम के, उसे भी मैंने डाल लिया है, साथ में मसाले भी। इसे हम अच्छे से हाथों से मसलते हुए मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। आपको लगे कि ये थोड़ा ड्राई लग रहा है बहुत ज़्यादा तो आप इसमें थोड़ा सा और ऑयल डाल लीजिएगा, चाहे पानी के छींटे मार लीजिएगा। ये हमारा सत्तू बनकर तैयार है। तो यहाँ पर हम लिट्टी बना लेते हैं। तो इसके लिए जो हमने आटे को सेट होने के लिए रखा था, उसमें एक रोटी जितना हम बनाते हैं उस हिसाब का एक लोई तोड़ लेंगे और उसे जैसे फीलिंग बनाने भरने के लिए जिस तरह से आलू पराठे वगैरह बनाने के लिए हम बनाते हैं उस तरह से हम बीच में गड्ढा कर लेंगे और साथ में ऊपर से बंद कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच के करीब मैंने इसमें सत्तू भरे हैं और इसे हम एक गोल गोल कर लेंगे। आप चाहे तो गोल भी कर सकते हैं, थोड़ा चपटा भी कर सकते हैं और इसी मसाले से आप पराठे भी बना सकते हैं। पर आज मैं ऑथेंटिक बिहार वाली जो आग पर लिट्टी बनती है ना, उसका फ्लेवर लाऊँगी। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने तवा लिया है और आप जब भी लेना इसे बनाने के लिए तो लोहे का तवा का इस्तेमाल करें। उसे मैंने थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लिया था हल्का सा और उसे हम तवा पर रख लेंगे और इसे ढक देंगे। ढक कर लो फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। और इधर बाकी जो हमारी लिट्टी है ना, उसे भी हम इसी तरह से भरकर बाकी लिट्टियों को तैयार कर लेते हैं। तो मैंने थोड़ा सा पेड़ा का शेप दिया है, थोड़ा सा मैंने चपटा दिया है। आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं और इसे आप चाहें तो डायरेक्ट फ्राई भी कर सकते हैं, वो भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और तब तक, जब तक हमने लिट्टी भरा है तब तक हमारा जो बैंगन टमाटर है वो भी ठंडा हो गया है। तो इसे हम छील लेते हैं, जो ब्लैक स्पॉट है उसे एकदम हम साफ़ कर लेते हैं।
अगर आपको लगे ज़रूरत तो आप थोड़ा सा साइड में पानी रख लीजिएगा और उसमें हाथ साफ करते हुए इसे छील लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर जितने बैंगन टमाटर हैं उसे मैंने छील लिया है और लहसुन जो कलियाँ हैं और लहसुन के पॉट की सारी कलियों को निकाल कर मैं छील कर इसे साफ़ कर ले रही हूँ। और इधर हम लिट्टी को भी चेक करते जाएंगे। तो मैंने लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट हुए होंगे और एक तरफ से लिट्टी सिक गया है तो मैं इसे दूसरे तरफ पलट दे रही हूँ। तो आप देख सकते हैं आग पर जिस तरह से कलर आता है उस तरह से इसमें कलर आया है। तो बस मैं पलट दूंगी और पलट कर भी हम इसे थोड़ी देर के लिए पका लेंगे ताकि दूसरे साइड भी अच्छे से पक सके। और इधर मैंने लिया है चार मीडियम साइज के आलू भी, बॉयल आलू, और इसे भी हम छील कर हमारे भरते में डाल लेंगे। साथ में नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा मैंने आधा प्याज लिया था जिसे भी बारीक मैंने चॉप कर लिया है और थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता को बारीक कट कर लिया है। इसमें मैं थोड़ा सा सरसों तेल का इस्तेमाल करूँगी। आ, मैंने यहाँ पर कच्चा तेल का इस्तेमाल किया है। आप, आप लोग कहिएगा कि आपने कच्चा तेल इस्तेमाल किया है, ख़राब लगेगा, तो बिल्कुल भी नहीं फ्रेंड्स, ख़राब लगता है, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। कच्चे तेल से ही इसका स्वाद आता है इस बैंगन के भरते में। तो बस हम इसे अच्छे से मसलते हुए मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बैंगन का भरता, बैंगन का चोखा तैयार हो गया है। इसे रखते हैं साइड और हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं अपनी लिट्टी को। तो आप देख सकते हैं दूसरे साइड भी लिट्टी पक पक गई है। इसे पलट लेंगे और फूल कर हमने जितना बनाया था ना वो फूल कर अच्छे से बड़े-बड़े हो गए हैं। और इसे मैं पलट कर चारों तरफ से सेक लूँगी। तो इसे थोड़ा सा मैं इस तरह के जो जाली आते हैं ना, जिस पर हम कुछ सेकते हैं, चाहे जिस पर मैंने बैंगन पकाया था, इस उसी पर मैं लो टू मीडियम फ्लेम करके चारों तरफ से गोल्डन कलर आने तक हम इस लिट्टी को सेक लेंगे। और दूसरा बैच भी मैंने डाल लिया है। इस तरह से आपका काम भी जल्दी से हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं एक लिट्टी मैंने निकाला है, चारों तरफ से गोल्डन कलर आ गया है, बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार हुआ है। तो बाकी लिट्टी को भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। और दूसरा बैच जो हमने डाला था वो भी दोनों तरफ से हल्का हल्का सिक गया है, तो उसे मैंने पलट दिया है। और इसके साथ खाई जाने वाली ग्रीन चटनी भी बनाएंगे, उसके बिना तो हमारा लिट्टी अधूरा है। तो उसके लिए धनिया, मिर्च, हरी मिर्च और मैंने थोड़ा सा लहसुन की कलियां ली है और एक टमाटर को मैंने रफली चॉप करके डाला है। नमक स्वाद के अनुसार इसमें हम डालेंगे और आधा मैंने नींबू का रस लिया है इसमें खटास के लिए। अब बस इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं और इसकी एक चटनी बनाकर तैयार करते हैं।
ये हमारा बहुत ही मज़ेदार सा धनिया का चटनी बनकर तैयार है। तो इसे मैं निकाल ले रही हूँ एक बाउल में और इसी जार में थोड़ा सा पानी डालकर मैंने जार को धोकर इसमें हम डाल लेंगे चटनी में। और ये हमारी हरी चटनी लिट्टी के साथ खाई जाने वाली बनकर तैयार है। ये हमारी सत्तू की लिट्टी भी तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर आया है और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। अंदर से बिल्कुल पका हुआ है, थोड़ा सा भी ये कच्चा नहीं है। तो बस मैं इसे थोड़ा सा फोड़ ले रही हूँ और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं घी डाल रही हूँ। घी के बिना तो हमारा लिट्टी अधूरा है। और साथ में बैंगन का भरता और धनिया की चटनी, इसके साथ हमारा लिट्टी का स्वाद एकदम लाजवाब लगता है। कैसी लगी फ्रेंड्स हमारी आज की ये रेसिपी सत्तू की लिट्टी और बैंगन का भरता, बिल्कुल ऑथेंटिक बिहारी स्टाइल। अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिल सके। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ।